Sudhir Gupta जी पहले ही संदिग्ध हैं। अगर आप उनका बटला हाउस वाला केस देखें, चाहे सुनंदा पुष्कर वाला केस देखें, चाहे आरुषि तलवार वाला केस देखें, तो पहले वो अपने बयान से पलट जाते हैं। वो ऐसे पलट जाते हैं जैसे पॉलिटिकल पार्टीज पलट जाती हैं, इलेक्शन से पहले कुछ कहती हैं, इलेक्शन के बाद कुछ कहती हैं। तो ये मुझे लगता है कि आगे चल के राजनीति में आने वाले हैं। और दूसरी चीज़, कई लोग अब न्यूज़ चैनल्स मैंने देखे, जैसे कि आप बता रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं कि ये जो रिकॉर्डिंग जो आर भारत ने जो इनकी लीक करी है कि ये जो डॉक्टर्स की जो टीम बनी, पैनल बना था, उसका जो गठन हुआ था उससे पहले की ये रिकॉर्डिंग है, उससे पैनल, पैनल बनने से पहले की ये रिकॉर्डिंग है। तो पहले तो आप ये बताएं, Dr Sudhir Gupta इतने सीनियर डॉक्टर हैं, चलिए अगर वो डॉक्टर का जो पैनल का गठन नहीं हुआ था उसके बाद भी इतनी जल्दबाजी उन्हें क्या थी? क्या वो इतने बच्चे हैं, इतने नौसिखिए हैं कि उन्हें बिना तर्क के वो इतनी बड़ी बड़ी बातें बोल रहे हैं, वो वीडियोग्राफी पे सवाल उठा रहे हैं, वो पोस्टमार्टम पे सवाल उठा रहे हैं, वो टाइमिंग पे सवाल उठा रहे हैं, उसके बाद अचानक से हर बात से मुकर जाते हैं। अगर पैनल का गठन नहीं भी होता तब भी जितने आप सीनियर हैं, अगर आपने जो उसमें तर्क दिए हैं, जो लॉजिक दिए हैं, कम से कम हमें आप पर इतना भरोसा होना चाहिए कि इतने बड़ी पोस्ट पर आप बैठे हुए हैं, एक चेयरमैन एक डिपार्टमेंट के इस एम्स में, तो उसके बाद अगर आप ऐसी बात करते हैं तो बहुत ही ये बचकानी बात है। और आप, आपके ऊपर भी सवाल उठ रहे हैं और आपने ऐसी हरकत करके सिर्फ अपने ऊपर नहीं बल्कि All India Institute of Medical Science AIIMS पर भी एक क्रेडिबिलिटी पे डाउट ला के खड़ा कर दिया जनता का। आगे चल के देखिए, इसका तो हम इंसाफ ले ही लेंगे। 130 करोड़ की आबादी की जनता एक साथ खड़ी है, वो आप पीछे भी देख रहे हैं, 3 दिन भी धरना प्रदर्शन हुआ, हज़ारों की संख्या में हमें समर्थन मिला। लेकिन आप ये देखें आगे जो अगर इस तरह का कोई केस आता है तो हम कैसे भरोसा करेंगे? जैसी एक ब्रेकिंग न्यूज़ आएगी कि एम्स में फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में ये इन्वेस्टिगेशन होगी तो वहीं हमें पता होगा। चलिए अगर हम KBC को एक बार को साइड कर दें तो Bigg Boss ऑलरेडी इतना एक घटिया शो है, अगर आप उसे परिवार के साथ देखेंगे तो उसमें जो अगर पिछले साल के अगर विनर भी देखें आए तो वो विनर जो है उन्हीं पे पहले तो सवाल उठता है कि कैसे वो विनर हो सकते हैं। एक व्यक्ति सिद्धार्थ शुक्ला जो कि लड़कियों को पे हाथापाई कर रहा है, गाली गलौज कर रहा है खुलेआम, यहाँ तक कि अगर देखा जाए तो रश्मि देसाई पे उसने चाय कॉफ़ी तक फेंक दी थी। अगर ऐसा, ऐसा एक आर्टिस्ट, ऐसा एक एक्टर अगर Bigg Boss जीत जाता है और Bigg Boss 14 का भी हिस्सा उसे बनाया जाता है, तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि Bigg Boss के जो ऑर्गेनाइजर हैं, जो उसके प्रोड्यूसर्स हैं, उनका माइंडसेट क्या है।
सर, जितने भी एक्टर हैं उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत के लिए आवाज़ नहीं उठाई, तो अब जिनका बहिष्कार किया जा रहा है, क्या कहना चाहोगे?
जिन्होंने भी आवाज़ नहीं उठाई उनका बहिष्कार करना बहुत ज़रूरी है। वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि देखा जाए तो जैसे कि कल भी मैंने एक बात बोली कि हम लोग सुशांत सिंह राजपूत से कभी मिले नहीं थे, व्यक्तिगत तौर पर उनको जानते नहीं थे, लेकिन फिर भी हमारे सेंटिमेंट्स उनके साथ जुड़ चुके हैं और हम इमोशनली उनके केस के साथ और उनके साथ अटैच हो चुके हैं, उनके परिवार का दर्द हम समझ पा रहे हैं। लेकिन अगर ये बॉलीवुड आर्टिस्ट की, एक्टर्स की हम बात करें, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, या कपिल शर्मा की भी अगर हम बात करें, तो ये लोग सुशांत सिंह राजपूत को अच्छे से जानते थे। सुशांत सिंह राजपूत इनके शोज़ में अपनी मूवीज़ प्रमोशन के लिए भी जानते थे। उसके बाद भी इन्होंने आज तक भी हम देखें तो इन्होंने उसके लिए ना आवाज़ उठाना ज़रूरी समझा, ना जो उसके लिए आवाज़ उठा रहे हैं आप और हम जैसे जो लोग हैं, जो देश की जनता है या जो कुछ पत्रकार हैं वो आवाज़ उठा रहे हैं, तो उनके समर्थन में भी इन्होंने कोई एक आवाज़ नहीं उठाई। तो ना उनके परिवार के दुख में ये कभी मिलने गए। कुछ पॉलिटिशियंस चाहे दिखावे के लिए से ही उनके घर पे होकर आए और उनका दर्द जाना।
एक भी सेलिब्रिटी का आप अगर मैं आपसे नाम लूँगा तो शायद मुझे ही लगता कि आप बता पाएंगे कि कोई मुंबई का सेलिब्रिटी, कोई मुंबई का एक्टर बिहार जाके, पटना जाके उनके सुशांत सिंह राजपूत के फादर से या उनकी सिस्टर से किसी से मुलाकात करके उनका दुख बांटा हो या उन्हें ये आश्वासन दिया हो कि कोई नहीं, हम भी आपके बच्चे हैं, हम आपके साथ हैं, कोई हमारे लायक कुछ काम हो तो बताना। एक भी नाम ऐसा देखने को नहीं मिला। तो इसी से आप अंदाज़ लगा लीजिए कि बॉलीवुड जो है कितना दोहरा रवैया इसका अपनाया जाता है कि अगर ड्रग्स की नाम आता है तो ड्रग्स का नाम आती, कई नाम निकल आते हैं कि भाई ये ऐसा मत बोलो, सब ख़राब नहीं है, सब अच्छे नहीं है, सब बुरे नहीं है। लेकिन जहाँ सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ की बात आती है तो एक नाम ढूंढने से नहीं मिलेगा। अगर शेखर सुमन जैसे एक आध नाम हटा दें जो खुद बिहार से बिलोंग करते हैं, अगर उन्हें हटा दें तो मुंबई का एक भी नाम मुझे नहीं लगता कि शायद आप भी मुझे बता पाएंगी जो कि उनके दुख में उनके साथ खड़ा हो या उनके इंसाफ के लिए आवाज़। चलिए साथ खड़ा होना तो छोड़ दीजिए, एक ट्विटर पर ट्वीट भी नहीं किया गया इन लोगों से। यानी आप ये देखिए, घर बैठ के एसी रूम में जो इंसान एक ट्वीट नहीं कर पा रहा है तो इन लोगों के भरोसे हम इनको क्यों बायकाट ना करें और इनको क्यों आगे भी इनको वैल्यू दी जाए। ये उस लायक ही नहीं है, डिजर्व ही नहीं करते हैं कि जनता इनको अपना समर्थन दे या इनको आगे चल के इनका कोई शोज देखे।
यहाँ पे जो KBC और जो Salman Khan का शो है Bigg Boss के लिए आप क्या प्रतिक्रिया देना चाहते हो जिसका बहिष्कार किया जा रहा है?
बिल्कुल, मेरी प्रतिक्रिया यही है कि इसका बहिष्कार पहले ही, बहुत पहले हो जाना चाहिए था। चलिए अगर हम KBC को एक बार को साइड कर दें तो Bigg Boss ऑलरेडी इतना एक घटिया शो है, अगर आप उसे परिवार के साथ देखेंगे तो उसमें जो अगर पिछले साल के अगर विनर भी देखें आए तो विनर जो है उन्हीं पे पहले तो सवाल उठता है कि कैसे वो विनर हो सकते हैं। एक व्यक्ति सिद्धार्थ शुक्ला जो कि लड़कियों को पे हाथापाई कर रहा है, गाली गलौज कर रहा है खुलेआम, यहाँ तक कि अगर देखा जाए तो रश्मि देसाई पे उसने चाय कॉफ़ी तक फेंक दी थी। अगर ऐसा ऐसा एक आर्टिस्ट, ऐसा एक एक्टर अगर Bigg Boss जीत जाता है और Bigg Boss 14 का भी हिस्सा उसे बनाया जाता है, तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि Bigg Boss के जो ऑर्गेनाइजर हैं, जो उसके प्रोड्यूसर्स हैं, उनका माइंडसेट क्या है। उसके बाद हम उसे बोलते हैं पारिवारिक शो है ये, हम आप परिवार के साथ बैठकर देखें। अगर परिवार के साथ बैठकर देखें तो आपको शायद पता हो, पहले उसका जो स्लॉट था, अगर हम वीकेंड हटा दें तो पहले नौ बजे आता था, साढ़े दस बजे कर दिया गया है। वो साढ़े दस बजे इसलिए कर दिया गया है क्योंकि नौ बजे का जो स्लॉट होता है वो परिवार अपने साथ बैठ के डेली सोप सीरियल्स देखता है, वो उस लायक ही नहीं था शो कि वो नौ बजे के स्लॉट पर दिखाया जाए, तो, तो उसे उसका टाइम बढ़ा दिया गया है। तो उसका पूर्ण बहिष्कार कर देना चाहिए, क्योंकि ये भी नौबत क्यों आए, हम उसे मोबाइल में अगर हम चलिए टीवी हटा भी दें तो मोबाइल में एक ऐप है कलर्स वालों का वूट, तो लोग वो बोलते हैं, उस पर लोग देखते हैं, सब चलते फिरते देखते हैं, मेट्रो में देखते हैं। तो मेरी सबसे यही अपील है आपके माध्यम से कि इसे पूर्ण बहिष्कार कर दिया जाए, इसे देखना ही बंद कर दिया जाए। देखिए एंटरटेनमेंट का और भी माध्यम है, आप गाने सुन सकते हैं, आप डांस देख सकते हैं, क्या ऐसी यूट्यूब पे वीडियोज़ हैं, प्रैंक हैं, आप अपना एंटरटेनमेंट करने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, देशभक्ति के कई ऐसे गाने हैं, मूवीज़ हैं जो आप देख सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि आप
अगर राजनीति की बात करें तो Shiv Sena का जिस तरीके से रवैया रहा है और राजनीति में ये कह रही है Shiv Sena की सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया था, तो हमें जो अवेयरनेस है, मेंटल इलनेस है, उसकी तरफ ध्यान देना चाहिए।
देखिए, पहले तो मैं आपके माध्यम से Shiv Sena को कहना चाहूँगा, ये डिसाइड करने वाले आप नहीं होते हैं कि उसने सुसाइड किया था या उसका मर्डर हुआ था, क्योंकि देश की जो टॉप मोस्ट जो संस्था है, चाहे वो ईडी हो, चाहे सीबीआई हो, चाहे एनसीबी हो, ये सब उस पर जांच कर रही हैं। तो प्लीज़ आप ये तो मत हमें बताइए जनता को कि उसने सुसाइड किया था, मर्डर किया था। हाँ, आप अपनी राजनीति करें, महाराष्ट्र में इलेक्शन होने वाले हैं, आप उसमें वोट मांगिएगा, उसमें जो भी मुद्दे आप उठाइएगा, तो हमें आपसे ये जानने की ज़रूरत नहीं है। और उसने सुसाइड किया था नहीं किया था सीबीआई बताएगी, अभी उस पर जाँच हो रही है, तो उसमें अपना इंटरफेयर ना करें। हाँ, आपने जितना आपको मुंबई पुलिस पर आपका जितना जोर चलता था, आपने वो क्या करा वो हमने सब देख लिया। आपने उसे पहले दिन सुसाइड बता दिया, जनता की एक नहीं सुनी, आक्रामक रवैया दिखाया, जिसने भी उसके सपोर्ट में बोलना चाहा उसको आपने जितना उसकी हानि पहुंचा सकते थे, चाहे फाइनेंशियली, चाहे मेंटली, चाहे फिजिकली, आपने उसको उतना नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी। अब कम से कम आप अगर हमारे सपोर्ट में नहीं खड़े हो सकते हैं तो चुप थोड़े दिन चुपचाप बैठ जाइए, सीबीआई की इंक्वायरी हो रही है, जैसे हमारे पास वहाँ से कुछ रिजल्ट आता है तो उसके बाद आप बयान दीजिए, फिलहाल कुछ दिन आप शांति बैठिए।
कुछ चैनल ऐसे भी हैं जो Rhea Chakraborty की बेल को लेकर और या फिर सुधीर गुप्ता के बयान को लेकर ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि सुशांत सिंह राजपूत का जो मामला था वो झूठा था और अब उसका एंड होना चाहिए।
देखिए, सुधीर गुप्ता जी पहले ही संदिग्ध हैं, अगर आप उनका बटला हाउस वाला केस देखें, चाहे सुनंदा पुष्कर वाला केस देखें, चाहे आरुषि तलवार वाला केस देखें, तो पहले वो अपने बयान से पलट जाते हैं।
मुद्दा भटकाने की कोशिश क्यों?
वो ऐसे पलट जाते हैं जैसे पॉलिटिकल पार्टीज पलट जाती हैं, इलेक्शन से पहले कुछ कहती हैं, इलेक्शन के बाद कुछ कहती हैं। तो ये मुझे लगता है कि आगे चल के राजनीति में आने वाले हैं। और दूसरी चीज़, कई लोग अब न्यूज़ चैनल्स मैंने देखे, जैसे कि आप बता रहे हैं, वो ये बोल रहे हैं कि ये जो रिकॉर्डिंग जो आर भारत ने जो इनकी लीक करी है कि ये जो डॉक्टर्स की जो टीम बनी, पैनल बना था, उसका जो गठन हुआ था उससे पहले की ये रिकॉर्डिंग है, उससे पैनल, पैनल बनने से पहले की ये रिकॉर्डिंग है। तो पहले तो आप ये बताएं, Dr Sudhir Gupta इतने सीनियर डॉक्टर हैं, चलिए अगर वो डॉक्टर का जो पैनल का गठन नहीं हुआ था उसके बाद भी इतनी जल्दबाजी उन्हें क्या थी? क्या वो इतने बच्चे हैं, इतने नौसिखिए हैं कि उन्हें बिना तर्क के वो इतनी बड़ी बड़ी बातें बोल रहे हैं, वो वीडियोग्राफी पे सवाल उठा रहे हैं, वो पोस्टमार्टम पे सवाल उठा रहे हैं, वो टाइमिंग पे सवाल उठा रहे हैं, उसके बाद अचानक से हर बात से मुकर जाते हैं। अगर पैनल का गठन नहीं भी होता तब भी जितने आप सीनियर हैं, अगर आपने जो उसमें तर्क दिए हैं, जो लॉजिक दिए हैं, कम से कम हमें आप पे इतना भरोसा होना चाहिए कि इतने बड़ी पोस्ट पर आप बैठे हुए हैं, एक चेयरमैन एक डिपार्टमेंट के इस एम्स में, तो उसके बाद अगर आप ऐसी बात करते हैं तो बहुत ही ये बचकानी बात है। और आप, आपके ऊपर भी सवाल उठ रहे हैं, और आपने ऐसी हरकत करके सिर्फ अपने ऊपर नहीं बल्कि All India Institute of Medical Science AIIMS पर भी एक क्रेडिबिलिटी पे डाउट ला के खड़ा कर दिया जनता का। आगे चल के देखिए, इसका तो हम इंसाफ ले ही लेंगे। 130 करोड़ की आबादी की जनता एक साथ खड़ी है, वो आप पीछे भी देख रहे हैं, 3 दिन भी धरना प्रदर्शन हुआ, हज़ारों की संख्या में हमें समर्थन मिला। लेकिन आप ये देखें आगे जो अगर इस तरह का कोई केस आता है तो हम कैसे भरोसा करेंगे? जैसी एक ब्रेकिंग न्यूज़ आएगी कि एम्स में फॉरेंसिक डिपार्टमेंट में ये इन्वेस्टिगेशन होगी, तो वहीं हमें पता होगा कि अच्छा जी सुधीर गुप्ता जी बैठे हुए हैं और इसका
चलिए सर, मुझे ये बताइए कि Rhea Chakraborty को अभी बेल तो मिल चुकी है, पर यहाँ पे लोगों का ये भी कहना है कि जिस तरीके से हमारी सीबीआई की टीम महाराष्ट्र पहुँच गई है, छह बंदों की टीम, तो वहाँ पे ये लोग भी हैं कि अब वो एनसीबी तो छूट गई है पर अब सीबीआई उन्हें अपने झांके में ले सकती है।
जी बिल्कुल, इससे निराश नहीं होना चाहिए। क्या ही मुझे सुबह से कॉल मैसेज आया जी Rhea Chakraborty तो छूट गई है, तो मैंने ये बोला भाई सीबीआई ने नहीं छोड़ा, ये एनसीबी का जो ये ड्रग्स का मामला था ये दूसरा था। उसके बाद भी अगर आप देखें तो उनका जो पासपोर्ट है वो जब्त कर लिया गया है, वो India से बाहर नहीं जा सकती हैं और इवन मुंबई से बाहर भी नहीं जा सकती हैं फिलहाल वो बिना परमिशन के। और 10 दिन तक उन्हें जो पास का जो उनका पुलिस स्टेशन है वहाँ पर रोज़ उन्हें वहाँ पर जाके हाजिरी लगानी पड़ेगी। तो कहीं ना कहीं वो संदिग्ध हैं और चंगुल में है डिपार्टमेंट के। दूसरी चीज़ जो सीबीआई है वो भी शांत है, तो इसका मतलब ये कि वो भी इन्वेस्टिगेशन तो कर रही है लेकिन वो डिस्क्लोज नहीं कर रही है, खुलासा नहीं कर रही है। बहुत जल्द हमें देखने को मिलेगा जब सीबीआई इनके चंगुल में ये Rhea Chakraborty आएंगी तो इनका छूटना मुश्किल होगा, क्योंकि सीबीआई अगर इन्हें वो अरेस्ट करती है तो वो जो मामला होगा वो 302 का धारा, धारा 302 का होगा और वो मर्डर का मामला होगा, तो मर्डर के मामले में छूटना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ड्रग्स में तो इन्होंने अपने भाई के ऊपर सारा ठीकरा फोड़ दिया है।
जैसे ही Rhea Chakraborty जेल से रिहा हुई, वैसे आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे बॉलीवुड सेलिब्रिटी हैं जो काफ़ी ज़्यादा खुशी मना रहे हैं। कल से ही स्वरा भास्कर ये कह रही थी कि Rhea Chakraborty को बेल मिलनी चाहिए, रिहा होना चाहिए। क्या कहना चाहोगे ऐसे लोगों के लिए?
जी, वो इसलिए बोल रहे थे ना, उनको तो खुशी इसलिए मनानी चाहिए, उन्हें लग रहा है कि Rhea Chakraborty टूट जाएगी, अगर वो ज़्यादा दिन जेल में रहती तो शायद उन लोगों के नाम डिस्क्लोज कर देती जो उसने नहीं करे, क्योंकि जो इतने दिन भी अगर जेल में रह के टूटी नहीं है। और उसकी एक वजह और है, जो इनके वकील हैं बहुत हाई प्रोफाइल हैं, वो एक एक विजिट के हियरिंग के लाखों रुपए लेते हैं कोर्ट में, तो उन्होंने उन्हें ये समझा दिया कि भाई आप चिंता मत करो, कुछ दिन शांत रहो, हम इन्हें संभाल लेंगे। लेकिन वो वकील भी देखिए, मैंने आपको जैसे बताया, अभी क्या हुआ कि अगर हम ड्रग्स पैडलिंग की बात करें, इन्होंने बोला कि मेरा भाई सब करता था, मुझे इस बारे में जानकारी नहीं थी, लेकिन ड्रग्स में तो चलिए एक बार को अपने भाई पर ठीकरा फोड़ सकती हैं, लेकिन जो अगर हम धारा सुशांत सिंह राजपूत के केस की, मर्डर केस की बात करें, धारा 302 की बात करें, उसमें ये कल को ये नहीं कह पाएंगे सीबीआई से कि मेरे भाई ने मर्डर किया और मैं, मुझे इस बारे में नहीं पता था। तो बहुत जल्द इन पर शिकंजा कसा जाएगा और मुझे लगता है एक बार जब ये दोबारा सीबीआई अरेस्ट करेगी तो मुझे तो नहीं लगता ये छूट पाएंगे जल्दी से।
स्वरा भास्कर या फिर तमाम ऐसे जो लिबरल्स हैं उनके लिए क्या एक संदेश देना चाहोगे, क्योंकि एक तरफ उनके लिए खुशी की लहर है कि Rhea Chakraborty छूट गई और दूसरी तरफ बड़ा झटका ये भी है कि जो अभी कोर्ट से जो फैसला आया है कि जो झड़ जो अभी जैसे कि शाहीन बाग में धरना प्रदर्शन हुआ था उसको लेकर जो अभी जो नया रूल आया, सर ये जो दो तरीके के, एक तरफ झटके एक तरफ खुशी।
जी, कोर्ट ने अभी जैसे कि बोला, ये लोग अभी शाहीन बाग का हम देखें तो बीच चौराहे पे रोड पर बैठ के सब धरना प्रदर्शन कर दिया था, क्या ही परेशानी हुई, स्कूल की बसेस भी नहीं जा पाती थी जब तो चलिए इनकी मनमानी चल गई थी, लेकिन अभी जैसे कोर्ट ने बोला ऐसा नहीं हो सकता, एक पर्टिकुलर जगह होती है। देखिए हम भी अगर हम तो एक इतने अच्छे कॉज के लिए एक सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ मिले उसके लिए अगर हम बैठे तब भी आप देखेंगे पीछे हम जंतर मंतर पर बैठे हुए हैं, क्योंकि जंतर मंतर एक प्लेस, एक जगह है जो हमें दे रखी है कि अगर आपको कोई भी अपना विरोध दर्ज कराना है तो यहाँ कराएं, हम कहीं रोड पर बैठ के तो किसी को परेशान नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। दूसरी चीज़ मैं स्वरा आपके माध्यम से, Pyara Hindustan के माध्यम से स्वरा भास्कर और इन जैसे जो लिबरल जो नेता बनते हैं या अपने सो कॉल्ड जो ये आर्टिस्ट हैं, इनको कहना चाहूँगा कि भाई देखिए आपने देश के खिलाफ बहुत बयानबाजी करी, बहुत आपने एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो आपको देश के खिलाफ हमें पाई गई हैं, ये बहुत अच्छा मौका है। देखिए कभी तो इंसान को अपनी गलती का एहसास होता है, अगर ये सुशांत सिंह राजपूत वाला ऐसा मौका था, अगर स्वरा भास्कर जैसे लोग इसमें फ्रंट पे आके अगर सुशांत सिंह राजपूत की सपोर्ट में खड़े होते या आज जंतर मंतर पे हमारे साथ खड़े होते तो हो सकता है कि पुरानी बातें आप और हम भूल के एक बार को इनका स्वागत करते हैं, हम बोलते चलिए देर से आए दुरुस्त आए, स्वरा भास्कर जी का हम स्वागत करते हैं और हो सकता है यहीं पर बिठा के उनको चाय पानी भी करा रहे होते, लेकिन उन्होंने ये बता दिया कि मरते दम तक, जब तक आखिरी सांस है हम देश के खिलाफ काम करते रहेंगे, देश के कोई भले के किसी भी चीज़ में हम हिस्सा नहीं लेंगे और जो है जितनी भी देश तोड़ने वाले जो टुकड़े टुकड़े गैंग जैसे जो लोग हैं, जैसे जेएनयू वाले जो गैंग है, उसके साथ हम खड़े तो पाए जाएंगे, लेकिन आप हमसे उम्मीद न मत कीजिए कि आपके किसी अच्छे काम के लिए हम आपके साथ पाए जाएं।
एक लास्ट क्वेश्चन कि जितनी भी मीडिया हो या फिर जितने भी बॉलीवुड में तमाम लोग हों, उन सारे लोगों ने मिलकर देश की जो ताकत है उसे तोड़ने की कोशिश की है, एसएसआर के जो वॉरियर्स हैं उनको झकझोरने की कोशिश की है, पर यहाँ पर आज भी आप देख रहे हो कि पीछे भी प्रोटेस्ट हो रहा है और काफ़ी सारे लोगों ने अभी तक उम्मीद नहीं छोड़ी है। सीबीआई भी लगातार इन्वेस्टिगेशन करनी कर रही है, तो क्या एक संदेश देना चाहोगे उन करोड़ फैंस के लिए?
देखिए, पहले तो सबका बहुत बहुत धन्यवाद सुशांत सिंह राजपूत के परिवार की तरफ से भी, आपके तरफ से भी और हमारी तरफ से भी, क्योंकि अगर ये एकजुटता ही ऐसी ये है जो कि आज तक हम खड़े हुए हैं। अगर ये यूनिटी नहीं होती तो हम लोग बिखर गए थे। बहुत ऐसी कोशिश की गई जो जो, जो सामने वाली पार्टी है वो बहुत ताकतवर है, आपसे हमसे ज़्यादा ताकतवर हैं, फिर भी हमने एकजुटता दिखाई और हम टूटे नहीं। बीच में कई ऐसे मौके आए जो हम अलग हो सकते थे। आगे थोड़ा सा और देखिए, जब हमने चार महीने एक साथ बिता दिए, थोड़ा टाइम और सही, जहाँ पर ये लोग कम से कम अरेस्ट होने शुरू हो गए। जब ये लोग अरेस्ट होने शुरू हो गए और ये जो कैंपेन है, जो हैशटैग चलते हैं, अभी आप देखें एक हैशटैग चला था रेवोल्यूशन का, हैशटैग रेवोल्यूशन, तो आप देखें उसका मिलियंस में चला गया था। इवन अगर ट्विटर दे रेवोल्यूशन फॉर एसएसआर, तो ट्विटर अगर आप देखें तो क्रैश भी हो गया था। तो ये पावर है जनता की, आम जनता की। क्या स्वरा भास्कर ये ट्विटर के किसी हैशटैग से वो या Shiv Sena या Sanjay Raut क्रैश करा सकते हैं ट्विटर को? नहीं करा सकते। ये आप और हमारी आम जनता की ताकत है। तो इनको अब हमें समझना चाहिए, हमारी ताकत को समझना चाहिए और कम से कम अगर हमारी सपोर्ट में नहीं आ सकते, एसएसआर की सपोर्ट में नहीं आ सकते, तो कम से कम घर पर चुपचाप बैठे, यही मेरी सलाह है उनसे।
सर, जिस तरीके से जनता लगातार बड़े-बड़े जो बॉलीवुड स्टार्स हैं उनका जो बहिष्कार कर रही है, तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ट्वीट इस तरीके के करते हैं और ये कहते हैं कि जो बड़े-बड़े स्टार हैं, जो Salman Khan हो, shahrukh khan हो या फिर आमिर खान हो, वो इन्हीं का बहिष्कार इसलिए किया जा रहा है क्योंकि वो मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं।
देखिए, कुछ लोगों का टारगेट ये रहता है कोई भी केस हो वो उसमें हिंदू मुस्लिम करते हैं, लेकिन अगर आप ये सिर्फ तीन खान छोड़िए, मुझे तो लग रहा है कि बायकॉट जो हो रहा है कम से कम पूरे बॉलीवुड का बायकॉट हो रहा है। अगर हम बच्चन परिवार की बात करें, अमिताभ बच्चन का बायकॉट हो रहा है, वो तो देश के महानायक हैं, सौ साल तक उन्हें महानायक का दर्जा दिया गया है। अगर हम कपिल शर्मा की बात करें, एक इंस्टेंट एक सेकंड भी नहीं लगाया देश की जनता ने कपिल शर्मा का एक इंस्टेंट होती है उसे बायकॉट कर दिया। जबकि कपिल शर्मा को इतना प्यार करती है जनता, आपको पता होगा दस साल का बच्चा हो चाहे पचास साल का बूढ़ा हो, वो उसे इतना प्यार करते हैं। तो दीपिका पादुकोण का बायकॉट हो रहा है, रणबीर कपूर का बायकॉट हो रहा है, रणवीर सिंह का बायकॉट हो रहा है। तो उनको मेरी आपके माध्यम से ये सलाह है कि हर मुद्दे में हिंदू मुस्लिम ना करें। जब इलेक्शन होंगे वोट के,
सवाल यही है सर कि जब हमें बॉलीवुड का बहिष्कार किया जा रहा है तो वहाँ पर फिर हिंदू मुसलमान करने की कोशिश क्यों की जा रही है?
वही मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, उन लोगों को मैं आपके माध्यम से यही सलाह है, देखिए आप इलेक्शन में हिंदू मुस्लिम कर लीजिएगा, जब वोट लेने होंगे कर लीजिएगा, कम से कम ऐसे मुद्दे में रेप का जो मुद्दा हो या सुशांत सिंह राजपूत का मुद्दा हो या बॉयकॉट का मुद्दा हो, क्योंकि अगर हिंदू मुस्लिम करना चाहते हैं तो पहले आप ये देखें बॉयकॉट हो कितने लोगों का रहा है। अगर पचास पचास लोगों का बॉयकॉट हो रहा होगा तो उसमें मुझे लगता है अगर सबको भी मिला दूँ, मैं छोटे मोटे आर्टिस्टों को मिला दूँ तो आठ मुस्लिम होंगे और कम से कम बयालीस नॉन मुस्लिम होंगे। तो आप ये देखने से पहले एक बार लिस्ट तो देख लो कि किस किस का बॉयकॉट हो रहा है। तो आप ऐसी गंदी राजनीति ना करें। और बॉलीवुड में भी राजनीति हो रही है, देखिए इलेक्शन में हमें समझ आता है कि वोट लेना होता है, ये लोग रेप पे भी राजनीति करेंगे, ये लोग बॉलीवुड पे भी राजनीति करेंगे, सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ के लिए भी राजनीति करेंगे। तो जनता लेकिन अब समझदार हो गई है, जनता समझदार हो गई। जो इन लोगों की बातों में मैं मैं ये कहता हूँ, जनता जब इतने एकजुट हो गई है तो कम से कम इन लोगों को अवॉइड ही करें, क्योंकि इन लोगों पर डिस्कशन करना भी इन लोगों को तवज्जो देना है। इन लोगों को आपकी इंटेंशन चाहिए होती है। इन लोगों को ये कि अगर हम इन लोगों को, जैसे स्वरा भास्कर का अगर हम देखें, वो ट्वीट करती है, उसे पता होता है उसे गालियाँ पड़ी जाएंगी, उसे पता है लोग उसको ट्रोल करेंगे, फिर भी वो ट्वीट करती है। क्यों करती है? क्योंकि बॉलीवुड में कहावत है एक फिल्म की कि बदनाम हुए तो क्या नाम ना होगा। इनका ये मानना है negative publicity is also a publicity, तो ये इसी पे चलते हैं। इनको ये है कि भाई हमारी पब्लिसिटी होनी चाहिए, भले हमें गालियाँ पड़ें, तो इन लोगों को ऐसा अवॉइड किया जाए और इनकी बातों को ज़्यादा वैल्यू ना दी जाए।